नमस्कार मेरे किसान साथियों, हर तरफ जैविक खेती की बात हो रही है। कारण है खेतों में बहुत ज़्यादा खाद, कीटनाशक, खरपतवार नाशक डालने से न केवल जमीन की उर्वरा शक्ति घट रही है, बंजर की स्थिति बनती जा रही है, बल्कि कीटनाशक और खरपतवार नाशक का साइड इफेक्ट हमारे स्वास्थ्य पे दिख रहा है। ऐसी स्थिति में हम आपके सामने लाए हुए हैं Aplomb हेल्थ केयर लिमिटेड का एक अनोखा प्रोडक्ट एग्रो पावर गोल्ड। यह जैविक प्रोडक्ट है। यह खेतों में कीटनाशक हो, खरपतवार नाशक हो, यूरिया हो, न केवल उसकी क्रियाशीलता को बढ़ा देता है, बल्कि पैदावार भी सवा गुना बढ़ जाती है। दोस्तों, इसके लिए हमने यूट्यूब पे एक वीडियो बनाया हुआ है। उस अगर Aplomb agro power gold type करके सर्च करेंगे तो डेफिनेटली आपको उसमें विधिवत जानकारी मिलेगी। लेकिन आज हम एक Live Demo आपके बीच लेके आए हैं कि यह कीटनाशक या खरपतवार नाशक के साथ किस प्रकार से काम करता है। साथियों, जब हम खरपतवार नाशक हो या कीटनाशक हो, उसके साथ जब इसको मिलाना हो तो 30% उसकी मात्रा कम कर देते हैं। 30% मात्रा कम करने से जहर कम जाएगा, 30% का पैसा बच जाता है। ये दो लाभ होगा, पैदावार सवा गुना बढ़ेगी, ये तीसरा लाभ होगा। ये करता क्या है कि जैसे आपने कीटनाशक आपने डाला, ये देखिएगा पालक का पत्ता है, हमने ये डाल दिया, ये पानी एक जगह रुका हुआ है। अब ये देखिएगा यहाँ पे भी हमने देखिए डाल दिया, पानी एक जगह है, यानी कीटनाशक अगर आपने डाला तो यह एक जगह इसी तरह से टिका रहता है। यानी लेकिन अगर इसे Aplomb Agro Power Gold के साथ मिला के डालें, ये देखिएगा हमने पारदर्शी है दिखे, इसके लिए हमने इसमें बाटल में आ, पलटा हुआ हुआ। इसके बाद देखिएगा हमने इसका थोड़ा थोड़ी सी एक बूंद लिया और देखिएगा इस पानी में हमने ऐसे मिला दिया। ठीक है, आप देखिएगा जो ये पानी है यानी ये कीटनाशक है, वह जो एक जगह स्थिर था वह फैलने लगा। उसके बाद देखिएगा ये पालक का पत्ता है, ये एक जगह पानी स्थिर, हमने इसके साथ ये थोड़ा सा टच करा दिया। अब ये देख रहे हैं कितने तेजी से पानी बह रहा है। ठीक है, आप इसको भी देख सकते हैं। यानी यह खेत में पड़ने वाली यूरिया हो, कीटनाशक हो या खरपतवार नाशक हो, उसकी एक क्रियाशीलता को बढ़ा देता है। यानी अगर 10 किलो यूरिया अगर आपको खेत में डालनी है तो 30% यूरिया कम कर दीजिए, यानी 7 किलो यूरिया के साथ इसको मिला के डाल दीजिए, तो वह 7 किलो यूरिया 10 किलो यूरिया के बराबर काम करेगी। और ये देखिएगा ये पालक के पत्ते पे फैल रहा है, और न केवल ये इस तरफ है, ठीक है, जब छिड़काव करते हैं तो कीटनाशक इसी एक ही तरफ पड़ा होता है, लेकिन अगर इसको मिला के डालेंगे तो आप देखिएगा कि इसके पीछे के हिस्से भी धीरे धीरे जो है आपको भीगते हुए नजर आ रहे हैं। ठीक है, तो अब आप समझ सकते हैं कि उसकी क्रियाशीलता बढ़ने से यह बेहतर ढंग से काम करेगा।
यानी थर्टी परसेंट का पैसा बचा, पैदावार सौ गुना बढ़ गई। जहर कम पड़ा तो स्वास्थ्य के लिए भी लाभकारी होगा। यह भी एक बेहतर प्रोडक्ट है जिसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं। गेहूं में अगर इसका इस्तेमाल करना हो तो इसका दो बार इस्तेमाल करिए। एक बार सिंचाई करने से बारह घंटा पहले इसका छिड़काव कर दीजिए, उसके बाद सिंचाई करिए। एक बार यूरिया के साथ 30 परसेंट यूरिया कम करके इसको आप डालिए। और किसान भाइयों का जो फीडबैक है वो बताता है कि अगर इसका दो बार हम खेतों में इस्तेमाल कर दें तो एक बार पूरा सिंचाई का पैसा बचता है, दूसरा एक कुंटल से लेकर डेढ़ कुंटल गेहूं ज्यादा पैदा होता है। मैं किसान भाइयों से अनुरोध करूंगा कि एक बार एप्लाम का यह एग्रो पावर गोल्ड आप अपने खेतों में इस्तेमाल करें और बिना इसके जो पैदावार हो रही थी, अगर इससे सवा गुना पैदावार ज्यादा मिले तो आप अगले साल अगले सीजन में आप पूरे खेतों में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों, सब्जियों के साथ।